Hi friends, welcome back to my channel. और आज मैं आपको स्कूटी के मीटर के लाइट को चेंज करके दिखाऊंगा। तो उसको चेंज करने का जो मेन रीज़न है वो है मुझे इसका कलर चेंज करना है। और कुछ भाई लोगों ने कमेंट्स किया था कि इसका जो मीटर का जो लाइट होता है उसका कलर कैसे चेंज करें, तो उस पर एक आप वीडियो बनाओ। तो आज के वीडियो में आपको मीटर के लाइट का जो बल्ब होता है उसको कैसे हम रिप्लेस करते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। इस वीडियो में मैं ब्लू कलर का लाइट इसमें लगाने वाला हूँ मीटर में। तो आप अपने हिसाब से लगाएं, आपके स्कूटी पे जो सही लगता है, क्योंकि मेरा जो पहले से है, जैसे मैंने LED watch लगाया उसमें, और पिछले बार जो स्पीडोमीटर लगाया था वो भी साइड में ब्लू था, और वोल्ट मीटर और जो चार्जर है वो भी मैंने लगाया तो वो भी ब्लू कलर था। तो मैं सोचा अगर मीटर भी ब्लू होता तो वो और अच्छा लगता। तो मैं इसमें ब्लू कलर का LED लगाऊंगा। तो LEDs को लगाने के बाद आपका जो बैटरी कंजम्पशन है वो भी कम हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको इसके मीटर के लाइट को चेंज करके दिखाता हूँ। तो हेडलाइट को रिमूव करने के बाद आपको इस तरह का यहाँ 5 सॉकेट आपको बना हुआ दिखेगा। यहाँ आप देख सकते हैं 1 2 3 4 5। तो इसी पाँचों में से किसी दो में आपको मीटर का लाइट मिलेगा। तो कैसे जानना है तो मैं बताता हूँ आपको। तो इधर वाला जो आप देख रहे हैं, मतलब इस साइड का जो इंडिकेटर का जो लाइट है उसके सामने वाला जो सॉकेट है वो इंडिकेटर का है। बीच वाला जो पास लाइट के सामने है वो पास लाइट का है, और इधर वाला जो इंडिकेटर का है वो ये वाला है। तो अब बच गया हमारा ये वाला और ये वाला, ये दोनों ही हमारे मीटर लाइट के लिए है। तो इसको रिमूव करने के लिए आपको ये जो आप रबर का ये जो होल्डर देख रहे हैं या सॉकेट कुछ भी आप जो भी बोल सकते हैं, तो यहाँ पे जो ये रबर का जो होल्डर आप देख रहे हैं इसको आपको रिमूव करना है। इसके अंदर ही आपको बल्ब मिलेगा। तो ये काफ़ी टाइट है इसमें, तो ये ऐसे होगा नहीं रिमूव, तो आपको किसी चीज़ का यूज़ करना होगा इसको हल्का सा नीचे करने के लिए। लेकिन ध्यान से ज़्यादा जोर नहीं लगाना है इस पर, क्योंकि ये रबड़ का है तो ये फट भी सकता है, तो आराम से ही करना है। तो ये वाला ही बल्ब था, तो इसको हम रिमूव कर लेते हैं। और इसी तरह उस साइड वाला भी रिमूव होगा।
तो अब इस बल्ब को रिमूव करने के बाद अब मैं इसमें LED bulb install करूँगा और ये ब्लू कलर का है। तो चलिए अब हम इसको इंस्टॉल करते हैं। इसको इस तरह से लगाना है। तो अभी जैसा कि देख सकते हैं कि अभी मैंने इसमें लगाया और LED on नहीं हुआ। तो अगर ऐसा आपके साथ भी हो तो इसको क्या करना है कि इसको खोल के और इसको फिर से पलट के लगाना है। मतलब अभी मैंने इस साइड से लगाया तो इसको इस साइड करके आपको लगा के देखना है। अगर फिर भी नहीं जला तो इसका मतलब आपका बल्ब ख़राब है। अभी जल गया। अब बल्ब को इस सॉकेट में लगाने के बाद इसको जहाँ से हमने इसको निकाला था उसके अंदर ही डाल देना है, इसके कवर में। उसी तरह इसको भी। तो अभी मैं ऑन कर रहा हूँ इसको। तो अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे साइड में ब्लू कलर का लाइन दिख रहा होगा आपको। तो अभी दिन का टाइम है तो आगे साइड से तो कुछ पता नहीं चलेगा अभी, तो उसके लिए मैं आपको रात के टाइम का ही दिखाऊंगा। और LEDs आप, मैंने ये वाला यूज़ किया, आप और भी कोई यूज़ कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि यही वाला करना है आपको। बस इसका जो सॉकेट है उसको ध्यान रखना है कि सेम वैसा ही सॉकेट होना चाहिए जैसा इसमें पहले जो बल्ब था वैसा ही होना। तो दोस्तों अब मैं आपको रात के टाइम इसका लाइट दिखाता हूँ मीटर का। तो अभी मैं इसको करता हूँ ऑन। तो अभी आप देख सकते हैं कि ये ब्लू कलर का जो लाइट मैंने लगाया था मीटर के अंदर वो ऑन हो गया है और काफ़ी कूल लग रहा है पहले से देखने में। ब्लू कलर इसलिए चूज़ किया क्योंकि मैंने ज़्यादातर जितने भी अलग से चीज़ें लगाया वो सारा ब्लू ही है। ये जो मीटर मैंने लगाया ये भी साइड में ब्लू है। मैंने LED watch लगाया ये भी ब्लू है। और यहाँ पे ये वोल्ट मीटर और चार्जर जो क्विक चार्ज लगाया था वो भी ब्लू है। एक मैंने LED switch लगाया था वो भी ब्लू है। तो मुझे तो काफ़ी कूल लगा ये देखने में। और आप अपने हिसाब से कलर को चेंज कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि आपको ही ब्लू लगाना है।
तो दोस्तों वीडियो ख़त्म करने से पहले मैं कुछ आपको बातें बताना चाहूँगा। अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरी वीडियो से आपको अगर थोड़ा भी हेल्प मिल रहा है कहीं, उस वीडियो पे लाइक और कमेंट्स ज़रूर करें। और दूसरी बात, अगर आपको कहीं भी ऐसा लगता है कि हाँ जिस टॉपिक से रिलेटेड मैंने वीडियो बनाया उसमें कहीं प्रॉब्लम आ रहा है या आपका कुछ हो नहीं रहा, तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट्स में ज़रूर लिख के बताएँ, तो मैं जहाँ तक हो सकेगा मैं आपकी हेल्प करूँगा। और अगर आपको और भी डिटेल में हेल्प चाहिए होगा तो मेरा एक फेसबुक पेज है जिसका कि मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां पे जाके मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करते हैं मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं अगले हफ्ते एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you.